सब्सक्राइब कीज़े लर्निक फामिसी चानल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट फामिसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस वीडियो के end में आपसे एक question पूछा जाएगा आपको उसका answer देना है जिससे आपको पता चलेगा कि आपको ये वीडियो समझ में आई है या नहीं अच्छे से आंसर आपको हमें comment box में बताना है क्या है उस question का इस वीडियो को प्लीज एंड तक अच्छे से ध्यान से सुनें आप और जो question पुछा जा रहा है उसका answer दे हमें comment box में इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे classification of pharmaceutical powder किस-किस तरह से इसको classify किया जाता है सबसे पहले होते हैं कि bulk powder for internal use then होते हैं bulk powder for external use internal use में क्या होता है जो body cavities के अंदर लिये जाते है inside the body जिनका use होता है जो spoon की मदद से और लिये जाते हैं वोस्ता powder जो है internal use में आते हैं externally जो body के अलग-लग parts पे different parts पे apply किये जाते हैं वो होते हैं bulk powder for external use फिर हम देखेंगे simple and compound powder for internal use powder enclosed in catchets and capsules में ये वाला भी हम देखेंगे topic and effervescent powders and effervescent granules तो ये देखें ये पूरी classification है powders की जिस कितनी तरह के powders होते है इस वीडियो में हम देखेंगे bulk powder for internal use and bulk powder for external use को अच्छे से explain करेंगे हम इस वीडियो में इस presentation में सबसे पहले आता है bulk powder for internal use तो ये ऐसे powder होते हैं जो की body में internal लिये जाते हैं किसी specific action के लिए इसके क्या के points डिसकस करते हैं हम देखें ये ऐसे powder होते हैं जिनमे accuracy of dose जो है वो required नहीं होती या important नहीं होती क्योंकि देखें इस तरह की white mouth bottles में इस तरह के powders को दिया जाता है जिसमें spoon की मदद से जो patient है वो अपना इस powder जो है वो निकालता है और फिर वो लेता है उस powder को तो एक बहुत जादा accuracy maintain नहीं कर सकते हैं powder के case में क्योंकि कभी powder कम आ सकता है इस तरह की powder की जो internal use powder है इनकी several doses दी जाती है मतलब एक ही डबबे से बार बार जो है जो भी patient है जिसको यह दिये गए है वो एक ही डबबे से बार बार स्पून के मदद से powder लेगा और उसको consume करेगा और फिर से जब भी उसको required requirement हो वो फिर से इस पून के मदद से इस powder को इसमें से bottle में से निकालेगा तो मतलब several dose of powder जो है वो दिये जाते हैं एक ही डबबे में several dose को dispense किया जाता है third point है देखे wide mouth bottles में इनको dispense किया जाता है इस तरह की bottle में जिससे spoon जो है असानी से इसमें जा सके पेशन जो है असानी से powder को निकाल सके और फिर उसको ले सके that is why easy removal के लिए wide mouth containers में दिया जाता है इनको non potent substance जो होते हैं सिर्फ वो ही इस तरह की internal use bulk powder के form में दी जाती है usually antacid and luxatives जो होते है antacid, acidity को control करने के लिए and luxatives जो होते है basically constipation वगारा जो है उसको treat करने के लिए जिससे की easy bowel movement हो इसके लिए इन दोनों तरह के powders को इसमें दिया जाता है इस तरह की form में example इसमें आपको पतायागी है ruba powder फिर देखे second bulk powder for external use जो कि externally apply के जाते हैं उनके बारे में देखते हैं सबसे पहले है देखे यह bulk powder for external use जो होते है यह non potent substance होते है same जैसे हमने internal use में देखा था non potent मतलब इनकी doses requirement बहुत ही specific नहीं होती कि कितना amount में powder जो है apply करना है skin पे तो that is why non potent होते हैं second है देखे इनको supply के रते इन तरह के powders को cardboard glass या plastic containers में इस तरह के containers आपने देखे होंगे कभी-कभी cardboard के भी बने होते हैं या glass के भी होते हैं जिसमें specific method of application के लिए जो बने होते हैं method of application मतलब इनका इस तरह का ये top जो है ये sifted top container देखे next point है perforated या sifted top containers होते हैं जिसमें जिसे देखे sifter top में इस तरह के pores present होते हैं container में जिसे की easily जो है इनका removal हो सके असानी से जो है patient apply कर से कि किसी भी body part पे bulk powder for external application जो है देखे four types की होते हैं basically अब सबसे पहले होते हैं dusting powder फिर होते हैं insuffalations, snuffs and dentive phrases तो इनके बारे में हम discuss करते हैं next slide पे सबसे बले देखे हैं dusting powders के बारे में बहुत important topic है exam point of view से dusting powder क्या होते हैं powder for external application जो external लगाया जाते हैं और इन तरह के powder जो होते हैं dusting powder को उनको apply किया जाता है very fine state में जिससे की local irritation ना हो इसका मतलब क्या है देखे जो भी dusting powder होते हैं बहुती fine fine to very fine powder के category में आते हैं अगर कोई भी powder ताकि जब आप उसको skin पे लगाएं तो किसी तरह अगर आप coarse powder को skin पे लगाएंगे तो वो irritate कर सकता है skin पे आपको वो discomfort कर सकता है बट इस तरह की dusting powder होते हैं बहुती fine होते हैं जब आप इसको skin पे लगाते हैं तो एक तरह से skin में पूरी तरह से absorb हो जाते हैं पूरी तरह से अच्छे से ये एक तरह से transparent layer बना देते हैं जिसे की कोई तरह किसी तरह की irritation कॉज नहीं करते हैं skin पे फिर ये dusting powder जो है देखे इनको pass किया आता है सीव नंबर 80-120 से जिसे की इनकी effectiveness enhance होपा है ये और जादा fine state में आपा है that is when की सीविंग की जाती है फिर dusting powder जो है देखे टू टाइप्स की होते हैं medical dusting powder and surgical dusting powder medical dusting powder क्या होते हैं देखे ये ऐसे powder होते हैं जिनको superficial skin conditions पे apply किया जाता है superficial skin condition देखा होगा अपने canid powders दिये जाते हैं ताकि अगर body पे किसी तरह की irritation है या किसी तरह का infection हो गया fungal infection तो उस पे ये externally apply करने के लिए दिये जाते हैं surgical dusting powder होते हैं ये ऐसे powder होते हैं जो कि body cavities में यूज किया जाते हैं burn cases में यूज किया जाते हैं burn case में उस जो भी burn part है body का उसको अच्छी से heal करने के लिए उसको dry करने के लिए इस तरह के powders surgical dusting powders को यूज किया आता है and umbilical cords जो होते हैं infants की जब भी baby born होता है तो उसकी umbilical cord जो है infection के लिए prone होती है क्योंकि उसको just cut किया गया होता है mother की body से, mother के placenta से तो उस पे apply के जाते हैं जिसे कि किसी तरह का infection ना हो baby को तो ये होते हैं देकि surgical dusting powders फिर देकि dusting powder के बारे में हैं कि जब dusting powder को prepare किया जाता है तो उसकी preparation में यूज़ किया आते है telk, kaolin and starch को as a bulk enhancer उसका bulk जो है उसका quantity उसको increase करने के लिए इनको क्यों यूज़ किया था है क्योंकि ये chemically inert होते हैं तीनों ही substance but क्या होता है ये ingredient जो है ये बहुत ही prone होते है contamination के बहुत ही prone होते हैं कि pathogenic bacterias को contaminate कर दें तो इनको use करने से पहले as a dusting powder की preparation में को use करने से पहले इनको sterilize किया आता है dry heat sterilization के थूँ जो कि hot air oven में की जाते हैं इस तरह का oven होता है कौन से temperature और कितने घंटे के लिए 160 degree Celsius for 2 hours इनको sterilize किया आता है इस तरह के hot air oven होता है इस तरह के shells होती है उनके अंदर तो इसमें powder को रखा जाता है sterilize किया आता है अच्छे से फिर है देखे point कि dusting powder जो है generally non-toxic nature होता है इनका बट इस point में क्या समझा गया है कि छोटे बच्चों को इस तरह के powder जो है बहुत जादा अप्लिकेशन इस तरह के powder के मना की जाती है क्योंकि क्या होती है उनका लंग्स जो है पहले से ही होता है और इस तरह के powder को लगा कि क्या होता है अगर वो इस बच्चे स्मेल कर लेते हैं इस तरह के powder को तो चांसे होते हैं उनमें पल्मोनारी इंफ्लामेशन होने के उनके लंग्स में इंफेक्शन के चांस होते हैं तो इसलिए मना किया जाता है रिकमेंट नहीं किया जाता है यह इस तरह के dusting powder को अप्लाई करना बच्चों पे फिर लास्ट पॉइंट है इनको यूज किया आता है dusting powder को as an antiseptic की तरह यूज कियाता है astringent की तरह absorbent and antiperspirant antiperspirant जो पसीना आने से रोकने के लिए इसको यूज कियाता है absorbent की तरह astringent क्या होते हैं ऐसे substance होते हैं जिनको जब आप skin पे apply करेंगे तो एक तरह का खिचाव महसूस होगा आपकी skin पे तो इन सारी ही परपस के लिए उसकियाता है dusting powders को now देखे insuffilation, insuffilation medicated dusting powders होते हैं इनको body के अलग-अलग body cavities जैसे nose, cavity, throat, ear and vagina तो इन body cavities में insuffilator की मदद से introduce कियाता है डाला जाता है nowadays क्या है इस तरह के ये होता है insuffilator तो इस तरह के insuffilator की जैगा इस तरह के pressurized aerosus को use कियाता है body के अलग-अलग parts में जो हमने देखा देखे nose, throat, ear and vagina में इन तरह के medicated dusting powder insuffilations को administer करने के लिए और ये जो भी इसमें से drugs administer की जाती है body के different parts में वो potent होती है अब ये देखा था non potent drug जो है वो दी जा रहे थी but इस case में potent drug जो है वो administer की जाती है insuffilations के case में insuffilations जो है देखे ये produce करता है एक तरह का local effect जब भी local effect में क्या है कि जब भी देखे किसे physician को treat करना हो body का कोई भी part जैसे ear, nose या throat फ्रोट को treat करना हो तो एक तरह का local infection local effect जो है ये produce करता है जिसे कि जो drug है उसको पूरा ही systemic circulation के तुरू जाने की ज़रूवत नहीं है उसी body के part में drug को administer कर दिया जाता है और उसको treat कर दिया जाता है अगर किसी तरह का infection आमान लिजे nose में throat में, ear में या vagina में तो इन तरह के insuffilation letters के through insuffilation medication को body कुण parts में administer करके infection को treat कर दिया जाता है फिर होती है preparation देखे snuff, snuff क्या होते हैं ये snuff भी क्या होते हैं finely divided solid dosage form होती है powders होते हैं जिनको inhale किया जाता है इस case में इनको inhale किया आता है nostril में, कौन-कौन से action के लिए antiseptic action के लिए अगर किसी तरह का infection है nose की यहाँ पर किसी भी area में तो उसको provide करने के लिए antiseptic, bronchodilator की तरह and decongestion action के लिए decongestion जो नाक बंद हो जाती है blockage हो जाती है nose तो उसको treat करने के लिए ना खोलने के लिए या easy breathing के लिए इस तरह के snuffs का use किया जाता है snuffs जो है इनको dispense किया जाता है flat metal boxes में या glass container में जिसका इस तरह का देखे hinged lid हो hinged lid क्या होती है इस तरह की lid होती है जिसको आप जब इस पे घुमाएंगे तो यह बंद हो जाएगी next देखे dentifreeze dentifreeze क्या होती है बहुती common example आपने देखा होगा डाबर लाल दंत मजन का और भी बहुत सारे medicated dentifreeze present होते हैं जिनको क्या किया आता है tooth surface पे apply किया आता है tooth brush की मदद से यह जो होती है इस तरह के dentifreeze इन में क्या क्या होता है detergent and soap होती है जिसे की जाग बने जिसे की एक तरह का foam बने यह detergent and soap normal detergent and soap नहीं होती जिसे हम अपने clothes या अपने dishes wash करते हैं यह specifically internally यहाँ पर apply करने के लिए आपके tooth surface पे apply करने के लिए बनाई जाती है इस तरह की detergent and soaps, abrasive substance होते है जिसे की shining आती है आपके teeth पे and flavoring agents होते हैं इसमें abrasive agent में कौन-कौन होता है कौन-कौन से agents होते हैं calcium sulfate, calcium carbonate, sodium carbonate and sodium chloride तो इसको युद कियाता है abrasive agent, dentifreeze preparation में so देखे, question है आपके लिए पता चलेगा आपको की video समझ में आई है सबसे बहले question है which powder is used in body cavities as well as umbilical cord of infants कौन सा powder इसमें से ऐसा है जो भी आपको बताया जाएगा जो use कियाता है body cavities में और umbilical cords में infants की तो देखे, option है surgical dusting powder, medicated dusting powder, fine powder या none of the above answer देना इसका आपको हमें comment section में second question है, देखे, किस container में dusting powder को dispense किया जाता है metal container में, sifter top container में glass container या stainless steel container तो दोनों ही questions का answer आप हमें दे comment section में so thanks for watching, next video में cover करेंगे pharmaceutics chapter 20.3 जिसमें हम, जो rest of the topic है powder के, जिसमें हम देखेंगे simple and compound powder for internal use powder enclosed in caches and capsule and effervescent powder and effervescent granules तो ये सारे ही topic हम cover करेंगे अपनी next video में so friends अगर आपके video चुलेगे तो उस video को ज़रूर like किजे, share किजे अपने friends के साथ हमें हर video आप तक पहुचाने में बहुत मेहनत लगती है तो please support करें हमारे channel को subscribe करके video को नीचे रड़ करके subscribe button दिया होगा उस पे click करके आप channel को subscribe कर सकते हैं अगर अपका कोई भी सवाल है तो आप नीचे हमें comment box में पूछ सकते हैं ये कुछ हमारे related videos के link है जिन पे click करके आप उनको देख सकते हैं दोस्तो learning pharmacy पे आने के लिए और ये video देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मिलते हैं अगले video में